लास्ट टाइम जो भी एडवाइस मैंने दिया था, मैंने बोला था थ्री फोर थाउजेंड के आसपास डिक्सॉन में आए तो आप लोग बाय कीजिएगा, और मैंने आप लोगों को टारगेट भी बोला था कि समवेयर अराउंड 4800 रुपीज़ के आसपास का आपको टारगेट देखने को मिलेगा। और एंट्री देने के बाद दो तीन चार दिनों के अंदर ही टारगेट आ गया था और कर्मा इंटरनेशनल ने twenty two thousand rupees profit book किया था just in two trading session. मैंने क्वेरी लेते ही बोल दिया ना, इसका फेवरेट स्टॉक है। तो पिछले लाइव सेशन आप लोग ज़रूर से देखिएगा, समवेयर अराउंड 18 जून 19 जून के आसपास का लाइव सेशन आप लोग ज़रूर से देखिएगा। वहाँ पर बोला था डिक्सॉन के बारे में, करेक्ट। अभी डिक्सॉन का जिस तरह का चार्ट का स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है ना, कोई प्रॉब्लम है नहीं चार्ट के ऊपर। Every decline is a buying opportunity, ऐसा यहाँ पर क्लियरली देखने को मिल रहा है। अभी डिक्सॉन को मैंने काफ़ी लोअर लेवल पे रिकमेंडेशन दिया था फोर थाउजेंड रुपीज़ के आसपास, करेक्ट। तो वहाँ वहाँ से आप लोग देखोगे तो, तो पच्चीस परसेंट अभी भी स्टॉक्स ऊपर की साइड चल रहा है। तो गाइस अभी जिस तरह का चार्ट का स्ट्रक्चर मुझे देखने को मिल रहा है ना, four thousand nine hundred and fifty, it's a Lakshman Rekha for this stock, क्योंकि ये रेंज काफ़ी छोटी रेंज बना दी है। 4960 के नीचे, 4960, 4950 के नीचे अगर सस्टेन करना चालू किया तो एक थोड़ा फॉल हमें आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। तो शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी अगर ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव अगर ढूंढनी है सो 4950, 4960 is a key level for you. ये लेवल के नीचे अगर सस्टेन करना चालू करे तो फिर शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी आप ढूंढ सकते हो, और उस टाइम पे क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना पड़ेगा, वो है 5150 का। तो शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी अगर डिक्सॉन के अंदर ढूँढने मतलब मिलती है तो हमें ट्रेड लिया जा सकता है। जिस तरह से मैंने बताया है उसी तरह से कुछ प्राइस एक्शन यहाँ पर देखने को हमें मिलने वाला है। और यहाँ पर मैं क्लियरली देख रहा हूँ कि 5300 के आसपास थोड़ा हल्का सा सेलिंग बना हुआ है और रिसेंटली भी हमें हाई देखते हैं तो 5207 के आसपास के कुछ हाई बनाए हैं और वहाँ से फिर स्टॉक में थोड़ा प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है। बट जो कंफर्मेशन लेवल मैंने बताया है वो लेवल के ऊपर प्राइस एक्शन ज़रूर से देखिएगा और काम ज़रूर से कीजिएगा। ये स्टॉक एफ एंड ओ में भी अवेलेबल है, तो पुट ऑप्शन में भी काम करना है तो डायरेक्शन आपको दे दिया है, हिंट दे दिया है, एग्जीक्यूशन आपको करना है तो आप ज़रूर से कर सकते हो। स्टॉप लॉस भी बताया है। वन जेम टू का आपको रिस्क रिवर्ड रेशियो मिलेगा। तो जिस तरह से बताया है डिक्सॉन के अंदर काम करके एक बार ज़रूर से आप लोग देखिएगा।